ती हेलो इस्टुदेंट्स हमारा नार नेक्स टॉपिक है लेवल ऑफ नियॉनेटल कें तो सब से नदिवह पहल करते हैं इसमें वीद्तеци से यॉवट सेकटर थार तो सब से पहले यॉवर फर्वान कि पढसे यॉन इसमें क्या होता है कि जो minimum care होती है जो infant के लिए जो neonate health के लिए तो वो इसमें दी जाती है level first में ठीक है तो normal neonate होता है जिसमें कोई complication, disease कुछ भी नहीं हो तो normal delivery से जो normal neonate होता है उसको इसमें care दी जाती है provide by the mother under the supervision of basic health professional neonate weighing more than 2000 gram तो जो neonate जिनका वे 2000 gram से उपर हो और जो having gestational age maturity of 37 week or more belong to this care of pregnancy के बाद में जो delivered हुआ हो ऐसा neonate को इसमें इस level में care दी जाती है this care can be include care of delivery मतलब इस care में delivery के समय जो care दी जाती है new neonate को वो include होती है और provision of warmth मतलब कैसे बच्चे को warm रखा जाता है ठीक है तो जो thermoregulation होता है कैसे उसका जो temperature है वो regulation में रखा जाता है बच्चे का तो वो सब care हम देते हैं कैसे warm रखा जाता है बच्चे को वो देते हैं उसके बाद maintenance of asepsis एससे को कैसे मेंटेन रखा जाए बच्चे को कैसे इंफेक्शन से प्रिवेंट रखा जाए उससे लेलेटेट केर देते हैं एड प्रमोशन और ब्रेस्ट फिटिंग और ब्रेस्ट फिटिंग को प्रमोट करते हैं इसके बाद में सेकेंड है लेवल और सेकेंड केर इसमें क्या होता है इसकेर इंक्लूड रिक्वायर्मेंट और रिससिटेशन मेंटिनेस ऑफ थर्मो नूट्रल टेंप्रेचर आईवी इंफ्यूजन गावेज फीडिंग फोटो थेरेपी और एक्सेंज ट्रास्फूजन तो इस कर में ये सब चीजें इन्क्लूड होती है जो कि इस केर में ऐसे बच्चे रिप्त किया जाते है जिसमें थोड़ी बहुत कम्ट्रिकेशन हो उसके थेरेपी दी जाया और एक्षेंज ट्रांस्विजन किया जा सके ठीक है तो ऐसे इस लेवल में क्या होता है तो न्यूबॉर्ण होते हैं वो दस से पंदरा परसेंट न्यूबॉर्ण इस केर में इंक्लूड होते हैं अन्यूबॉर्ण तो केरो एंटिसिपेट फोर इनफेंट बेऊंगि बीटुईन फिफ्टीन थाउजंड अंड्रेट टू एटीन हंड़ेड ग्राम मतलब इसमें क्या होता है कि जो पंदरा सोसे अठारासों ग्राम के बच्चे होते हैं उनको इसमें सामिल गया जाता है तो जो 1500-1800 ग्हाम की बत्चें होते हैं उनको लेवल सेकंड केर दी जाती है और हेविंग जस्टेस्टेशनल एज के 32 ये के 36 वीक के बीच में जो बॉर्ण होते हैं ऐसे इन्फेंट गो ये से न्यूनेट को केर दी जाती है उसके बाद में लेवल थार्ड केर तो य्तिम आ вчए है कि कर दो जो थर्ड के रोंगार थे, उसमें किया कि इंक्लूट रोंग सिस्टम तो लैज्मिंस पोर्ट सिस्टम की केर जिस्टम में दी जाए वो लेवल थर्ड होता है ठीक है दैसे की वेंटिलेटर हो या फिर बेस्ट सुटेड स्पेशल आईश्यू हो इंटेंसिव नियो नेटल केर यूनिट हो ठीक है उसके थ्री और फाइफ परसेंट ऑफ नियूबॉर्ण रिक्वाइर केर ओफ दिस लेवल इस ग्रीटिकल इल बेबी है ठीक है यह फिर उजो हाई रिस्क बच्चे होते हैं ऐसे बच्चे इसमें शामिल किये जाते हैं इस केर में फोर दोस बेंग लेस देन फंदरा सो ग्राम मतलब जो जिसनका वीट भी फंदरा सो से ग्राम कम हो और जो जो जस्टेशनल एज की थ सिस्टम हम देते हैं बच्चे को तो यह हमारी होगी लेवल्स ओफ नियो नेटल केर थेंक यू